हेलो बच्चों, स्वागत है आपका online toppers adda में। तो कैसे हैं आप लोग? अच्छे हैं? आपकी तैयारी कैसी चल रही है? उम्मीद है बहुत अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे, उम्मीद है बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे, ठीक है। तो इस क्लास में हम पढ़ने वाले हैं गुप्त साम्राज्य के बारे में पढ़ेंगे, मतलब गुप्त वंश के बारे में जो भी आपके एग्जाम में महत्वपूर्ण प्रश्न बनेंगे वो सभी प्रश्न इस क्लास में देख लेंगे, ठीक है। अगर ये क्लास आप अगर आप देख लेते हैं तो गुप्त साम्राज्य से या गुप्त वंश से एक भी क्वेश्चन आपको नहीं छूटने वाला है, ठीक है। और ये आपके एनसीईआरटी में लगभग दूसरा चैप्टर में दिया हुआ है सभी चीज के बारे में, ठीक है ना। अब इसमें हम लोग देखिए, इससे पहले हम लोग मौर्य साम्राज्य के बारे में पढ़ लिए, जैन बौद्ध के बारे में पढ़ लिए, हड़प्पा सभ्यता के बारे में पढ़ लिए, सभी शॉर्ट नोट्स हम वहां पे आपको पढ़ा दिए थे। जो बच्चे ये सब क्लास नहीं देखे तो एक बार जरूर जाके वो देखिएगा, आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। मतलब 10 से 15 मिनट में आपके पूरे चैप्टर का, होल चैप्टर का आपका रिवीजन हो जाएगा। और अंतिम समय में एग्जाम के लगभग 50 दिन बचा हुआ है और अंतिम समय में इसी प्रकार से आप रिवीजन कीजिएगा, टॉपिक वाइज रिवीजन कीजिएगा, तो आपको अच्छे से एग्जाम की तैयारी हो जाएगा और कोई भी टॉपिक छूटेगा भी नहीं या सभी क्वेश्चन आपसे एग्जाम में बन जाएंगे। और देखिए, रिवीजन करना इसलिए आवश्यक है क्योंकि अंतिम समय बच्चों को, एक बच्चे के ऊपर प्रेशर आ जाता है और उस प्रेशर को बच्चे नहीं झेल पाते हैं और दिमाग हौच पौच हो जाता है, ठीक है। और उस हौच पौच में क्या है, इसी प्रकार से अगर आप पढ़ते हैं शॉर्ट तरीके से, शॉर्ट नोट से और चैप्टर को फुल्ली रिवीजन करके पढ़ते हैं तो आपके पूरे समस्याओं का हल मिल जाता है आपको, ठीक है। और दिमाग हौच पौच भी नहीं होगा और आपको पढ़ने में मन भी लगेगा, ठीक है। तो इस तरह आपको पढ़िएगा। ये जितने भी हम बता रहे हैं सब सभी को नोट्स, कॉपी कलम लेके नोट्स जरूर बना लीजिएगा। इससे लगभग एग्जाम में आपको क्वेश्चन बनेंगे ही बनेंगे। और एग्जाम के अंतिम समय में ना आप जब एक दो दिन समय बचा रहेगा तो यही जो नोट्स बनाए रहिएगा, और इसका तो हम पीडीएफ ऐसे डलवा ही देंगे, ये आपका जो ऐप है उस पर हम डलवा ही देंगे, तो वहां पे आप अच्छे से क्या कीजिए नोट्स बना के उसको पढ़िएगा लास्ट मोमेंट में ना, तो आपके रिवीजन बहुत ही ज्यादा क्या होगा, अच्छा होने वाला है। और यही सब चीज आपको अदर बच्चा से खास बनाता है, इसी को हम लोग कहते हैं स्मार्ट स्टडी कहा जाता है। और बहुत सारे बच्चे ना अभी एकदम पढ़ने पर, किताब का एक एक पढ़ने पर लगे हुए होंगे, लेकिन आप इस तरीके से स्मार्ट तरीके से, स्मार्ट वे से आप अगर मेहनत करते हैं तो आप अलग जो, जो दूसरे बच्चे हैं उससे आप अलग दिखेंगे, अलग निखरेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप पढ़िएगा तो ठीक है। चलिए आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, गुप्त साम्राज्य के बारे में पढ़ने वाले, उससे हम इसमें कुछ कुछ शॉर्ट नोट्स भी देखने वाले हैं। पहले सभी शासक के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद हम क्या करेंगे, जो वन लाइनर कुछ इसके महत्वपूर्ण तथ्य देखेंगे और उसका इससे संबंधित कुछ ऑब्जेक्टिव बनाने का हम लोग प्रयास करेंगे, ठीक है। चलिए हम लोग ये थोड़ा आप क्लास को क्या करें, सभी बच्चे शेयर करिए, सभी बच्चों के साथ आप क्या कीजिए, शेयर कीजिए। और बच्चे सभी बच्चे ये सब क्लास को अपने स्टेटस में जरूर लगाइए ताकि सभी बच्चे या सभी बच्चे को शेयर कीजिए, जो दूसरे बच्चों के पास नहीं पहुंच रहा है उस बच्चे को शेयर कीजिए। थोड़ा शेयर कर दीजिएगा ना उनको, अगर आपके शेयर से एक भी नंबर आ गया अगर, तो आपका जिंदगी भर नाम लेंगे, जो हाँ जो आ, ये वो हमको बताया था जिसके कारण मेरा आज ये स्थिति है, जिंदगी भर के लिए नाम लेंगे, तो ये होना चाहिए, ठीक है। और दोस्ती के नाम पर इतना तो आप जरूर कर सकते हैं, ठीक है, अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर कर सकते हैं, ठीक है। फिर चलिए हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं। ये आप लोग गुप्त काल के बारे में जो भी प्रश्न आपसे बनेंगे ये सभी प्रश्न आज हम बता देने वाले हैं, ठीक है।
चलिए यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम लोग स्मार्ट वे से पढ़ने वाले। गुप्त वंश के अगर बारे में देखेंगे तो गुप्त वंश का लगभग कितना दो सौ पचहत्तर से दो सौ पाँच सौ पचास ईस्वी तक क्या था, शासन था। तो ये क्वेश्चन आपको पूछ देता है। और गुप्त काल को हम लोग स्वर्ण काल, ये गुप्त काल को हम लोग क्या कहते हैं, स्वर्ण काल भी कहा जाता है। तो कभी कभी पूछ देगा किस वंश के, किस वंश के काल को या किस काल को हम लोग स्वर्ण काल कहते हैं, तो इस गुप्त काल को हम लोग स्वर्ण काल कहा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा भारत का स्वर्ण काल किसे कहते हैं, गुप्त काल को कहा जाता है। अब यहाँ पे देखेंगे तो इसके पहले शासक गुप्त वंश की स्थापना कौन करते हैं, तो श्री गुप्त के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा, श्री गुप्त के द्वारा किया जाता है। और घटो, ये उसके बाद शासन कौन बनते हैं, घटोत्कच। ये घटोत्कच साहब क्या, ये दोनों श्री गुप्त और घटोत्कच साहब, ये श्री गुप्त के बारे में कहा जाता है कि मगध में क्या किए थे, चौबीस गांव दान में दे दिए थे मंदिर बनवा के, ठीक है। तो ये इनके बारे में कहा है। घटोत्कच के बारे में ये महाराज की उपाधि धारण किए थे। इसके बाद शासन बनते चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम। और चंद्रगुप्त प्रथम क्या है, वास्तविक संस्थापक इनको कहा जाता है। मतलब कि अगर बोल सकते हैं जो गुप्त वंश का संस्थापक श्री गुप्त थे, लेकिन गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक अगर पूछेगा तो कौन थे, चंद्रगुप्त प्रथम थे। इनकी पत्नी का नाम था कुमार देवी। ये पत्नी इनकी बहुत इंपॉर्टेंट थी, इसलिए इनका नाम जरूर याद रखिएगा। इनकी पत्नी का नाम क्या था, कुमार देवी इनकी पत्नी का नाम था। किसके, चंद्रगुप्त प्रथम के बीवी का नाम, ठीक है। उसके बाद शासन कौन करते हैं, समुद्रगुप्त करते हैं। इनके पत्नी का नाम दत्ता देवी रहता है। उसके बाद शासन करते हैं रामगुप्त, उसके बाद शासन करते हैं चंद्रगुप्त द्वितीय, और उसके बाद कुमार गुप्त प्रथम। ये कुमार गुप्त प्रथम के द्वारा नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की जाती है कुमार गुप्त प्रथम के द्वारा ही, ठीक है। उसके बाद शासन करते हैं स्कंद गुप्त, और यही स्कंद गुप्त ने क्या करते हैं, हूणों को पराजित करते हैं। ये क्वेश्चन यहाँ से और पूछता है तो हूण को कौन पराजित करते हैं, हूण को पराजित करने वाला शासक कौन है, पराजित करने वाला शासक आपको अगर पूछेगा तो स्कंद गुप्त याद करके रखिएगा। अगर उसके बाद शासन पुरुगुप्त करते हैं, उसका कुमार गुप्त द्वितीय, उसका बुधगुप्त, और सबसे अंतिम शासक कौन होता है, विष्णुगुप्त होता है। तो आपको ज्यादा याद करके सभी सभी का नाम याद करके नहीं रखना है, जो जो क्वेश्चन इससे पूछा जाता है वो याद करके रखना है, और ये अंतिम शासक का नाम याद करके रखना है, पहला का नाम याद करके रखना है, कुछ कुछ जो इंपॉर्टेंट है। और ये समुद्रगुप्त को हम लोग वीणा वादक भी कहा जाता है। तो इतने शासक गुप्त वंश में क्या किए, शासन किए, ठीक है। अगर आप आगे देखेंगे हम इसके बारे में, अब यहाँ पे देखिए तो जो जो महत्वपूर्ण शासक है उन्हीं के बारे में हम लोग देख रहे हैं, सभी शासक के बारे में हम लोग नहीं देखने वाले, क्योंकि ये एक शॉर्ट लेक्चर है और ये आपके रिवीजन के पर्पज से लाया गया है, ठीक है, एग्जाम के व्यू से। अब इसके बारे में अगर देखेंगे, किसके बारे में, चंद्रगुप्त प्रथम के बारे में देखें, इनके द्वारा कौन कौन सा काम किया गया महत्वपूर्ण काम। तो पहला सोने के सिक्के जारी करने वाला पहला गुप्त शासक अगर कोई था तो ये कौन थे, चंद्रगुप्त प्रथम। इनका शासन तीन सौ उन्नीस से कब तक, तीन सौ पैंतीस ईस्वी तक इनका शासन था। और सोने का सिक्का जारी करने वाला प्रथम शासक कौन था, गुप्त शासक, वो कौन था, चंद्रगुप्त प्रथम। और ये गुप्त संवत भी जारी किए, तीन सौ उन्नीस में गुप्त संवत भी जारी करते, ये भी याद करके रखिएगा, जो गुप्त संवत जारी कौन करते हैं, ये चंद्रगुप्त प्रथम जारी करते तीन सौ उन्नीस में। ये क्वेश्चन यहाँ से बनेगा आपको। उसके बाद समुद्रगुप्त के बारे में अगर देखेंगे तो इनको हम लोग वीणा वादक भी कहते हैं। क्या कहते हैं इनको? वीणा वादक भी इनको कहा जाता है। और इनके दरबार में, इनके दरबार में सबसे महत्वपूर्ण कवि रहते हैं, इसको बोलते हैं हरिसेन, या इनके दरबारी कवि हरिसेन। और हरिसेन के द्वारा, हरिसेन के द्वारा प्रयाग प्रशस्ति की रचना की जाती है। डायरेक्ट आपको क्वेश्चन बनेगा, प्रयाग प्रशस्ति की रचना कौन किए? हरिसेन के द्वारा करते हैं, जिसमें समुद्रगुप्त के विजय का उल्लेख मिलता है। और कहा जाता है जो समुद्रगुप्त उत्तर भारत में आठ गो आठ गो राजाओं को हराए थे और दक्षिण भारत में बारह गो प्रांत को क्या किए थे? हराए थे, ठीक है। तो ये इसीलिए इसलिए इनको क्या कहा जाता है? इनको भारत का नेपोलियन कहा जाता है। भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? समुद्रगुप्त को कहा जाता है। किसने कहा? विसेंट स्मिथ द्वारा कहा जाता है। ऐसे तो नेपोलियन बाद में हुआ, समुद्रगुप्त पहले हुए, लेकिन इतिहासकार के द्वारा क्या किया कहा गया? समुद्रगुप्त को बाद में कहा गया। जो भारत का नेपोलियन किसे कहा गया? समुद्रगुप्त को कहा गया। ये बेसी ये अश्वमेघ यज्ञ भी किए थे। क्या किए थे ये? अश्वमेघ, अश्वमेघ प्रकार के सोने के सिक्के, क्योंकि यह अश्वमेघ यज्ञ किए थे और अश्वमेघ यज्ञ के बाद ये क्या करते? सोने का सिक्का जारी करते, ठीक है। और वीणा वादक भी सिक्का जारी करते हैं, ठीक है। इनको वीणा वादक भी कहा जाता है क्योंकि वीणा बजाने में क्या थे? माहिर थे, ठीक है। चलिए, तो ये समुद्रगुप्त से आपको इतने क्वेश्चन आपको बन सकते हैं। अगर आप अगला देखिए चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में हम लोग समझने का प्रयास करते हैं। चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में देखेते हैं तो पूछते पहला, मेहरौली लौह स्तंभ का संबंध किससे? मेहरौली लौह स्तंभ जो बनवाए थे, मेहरौली का लौह स्तंभ, ये क्या होता है? लौह स्तंभ मतलब नहीं, स्तंभ मतलब क्या? पिलर। स्तंभ मतलब क्या होता है? पिलर होता है। तो मेहरौली लौह स्तंभ का संबंध किससे? चंद्रगुप्त द्वितीय से। और ये विक्रमादित्य की उपाधि ग्रहण की। अगर पूछता है क्वेश्चन, विक्रमादित्य की उपाधि ग्रहण करने वाला पहला ये शासक कौन था? चंद्रगुप्त द्वितीय था, ठीक है, चंद्रगुप्त द्वितीय था। और यह रजत सिक्का जारी, रजत सिक्का जारी किया था, ठीक है। रजत सिक्का जारी करने वाला पहला गुप्त शासक कौन था? चंद्रगुप्त द्वितीय था। और इसके समकालीन, इसके समय में एक चीनी यात्री आए थे जिसका नाम था फाह्यान। क्या नाम था? फाह्यान नाम था, याद करके रखिएगा। इनके समय में चीनी भिक्षु आए थे, इनका या चीनी यात्री इनको बोल सकते हैं। चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आए थे, इनका नाम क्या था? फाह्यान। डायरेक्ट आपको क्वेश्चन बनेगा बउआ, ठीक है। तो इतना इनसे इनसे इतना पॉइंट आप याद करके रखिएगा। अब, अब अगर देखा जाए तो ये चंद्रगुप्त के दरबार में नवरत्न रहा करते थे। क्या रहते थे? नवरत्न रहा करते थे चंद्रगुप्त के दरबार में। और नवरत्न अकबर के दरबार में भी रहते थे, ठीक है। और चंद्रगुप्त मौर्य, ये चंद्रगुप्त द्वितीय के भी दरबार में नवरत्न रहा करते थे। अष्ट दिग्गज अगर पूछेगा तो कृष्णदेव राय के दरबार में रहते, रहते थे, और अष्ट प्रधान पूछेगा तो शिवाजी के दरबार में रहते थे, ठीक है। तो अगर यहाँ पे देखा जाए चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार कौन कौन नवरत्न थे, कभी कभी पूछ देगा नवरत्न से क्वेश्चन पूछ दिया जाता है। यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे एक, एक कौन थे? वररुचि थे, छपनक थे, याद करेंगे कालिदास। ये कालिदास के रचना हम आपको बताएंगे, सभी रचना उनसे, उनके रचनाओं से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो हम सभी रचनाओं के बारे में चर्चा करेंगे। उसका धन्वंतरी थे, ये चिकित्सक थे। उसका शंकु थे, वास्तुकार थे। और बराह मिहिर खगोल विज्ञानी और ज्योतिषी ज्योतिषी शास्त्र से कौन थे? बराह मिहिर। और उसका घटपर्णक थे, कूटनीतिज्ञ थे। और बेताल भट्ट जादूगर, इनके ये नवरत्न में जादूगर भी रहते थे, ठीक है, जादू करने के लिए। बेताल भट्ट थे, अमर कोश, अमर सिंह थे, अमर कोश की रचना किए थे, ये कोशाकार थे। और ये क्या थे, छपना के बारे में बताइए, ये ज्योतिषी थे, ठीक है। तो इनके इनके दरबार में नवरत्न रहा करते थे, जिसमें कालिदास महत्वपूर्ण है। कालिदास के सभी हम चीज के बारे में हम लोग देखने वाले हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, अब गुप्तकालीन मंदिर के बारे में कभी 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 क्वेश्चन पूछ देता है और आपको दो नंबर में भी क्वेश्चन पूछेगा कि दो गुप्तकालीन मंदिर के बारे में लिखने के लिए या पांच गुप्तकालीन मंदिर के बारे में लिखने के लिए। तो ये सभी गुप्तकालीन मंदिर आपको बता दिए। यहाँ पे देखिए, पहला मंदिर है देव देवगढ़ का दशावतार। डायरेक्ट आपको क्वेश्चन बनता है, देवगढ़ का दशावतार मंदिर कहाँ पड़ता है? ये ललितपुर यूपी में। कहाँ पड़ता है? ये यूपी में पड़ता है। उसके बाद कौन है? भूमरा मंदिर कहाँ पड़ता है? नागोदा मध्य प्रदेश में। उसका नचना कुठार का पार्वती मंदिर पन्ना मध्य प्रदेश में पड़ता है, ठीक, कहाँ? पन्ना मध्य प्रदेश। और तिगवा का विष्णु मंदिर जबलपुर मध्य प्रदेश में पड़ता है। और भीतर गांव का कृष्ण मंदिर कानपुर उत्तर प्रदेश में पड़ता है। और ये सिरपुर का लक्ष्मण मंदिर कहाँ पड़ता है? महासमुंद छत्तीसगढ़ में पड़ता है। ये कुछ गुप्तकालीन मंदिर है जो आपको एग्जाम में क्वेश्चन दो नंबर में पूछे जाते हैं और एक नंबर में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए अगर आ, देखा जाए आगे तो ये कुछ गुप्तकालीन प्रशासनिक इकाई के बारे में अगर देखेंगे तो ये सब ये गुप्तकालीन प्रशासनिक इकाई में सबसे सबसे बड़ा कौन होता था? राजा होता था। राजा क्या करते अपने साम्राज्य को प्रांतों में बांटते, किसमें बांट दिए थे? प्रांतों में, जिसको हम लोग क्या कहते हैं? भुक्ति कहते। क्या कहते थे? भुक्ति। अपने राजा अपने प्रांत को भुक्ति में, मतलब इसको प्रांत को भुक्ति उस समय कहा जाता है, ठीक है, भुक्ति या भोग। और इस प्रांत को ये जिला में बांटते थे, जिला को कहा जाता विषय, जिला को क्या कहते थे? विषय कहा जाता था। और ये भुक्ति, जो भुक्ति या भोग का जो अधिक प्रमुख होता था उसको हम लोग बोलते हैं उपड़ी, उपड़िक या भोगपति बोलते थे। ये क्वेश्चन पूछता है एग्जाम में, ठीक है। विषय का जो प्रमुख होता है उसको बोलते विषयपति, और उसके जिला को फिर नगर में बांटते थे, बीथी इसको बोलते थे, इसको बोलते बीथी महत्तर बोला बोला जाता। और सबसे छोटा कौन होता था? ग्राम, इसको गांव बोलते थे। इसका अधिकारी ग्रामिक क्या कहलाता था? ग्रामिक कहलाता था, ठीक है। ये तांबे का सिक्का, वहां पे जो क्रय विक्रय लेन देन जो होता था, इनके इनके जो साम्राज्य में लेन देन क्रय विक्रय लेन देन जो होता था उसमें तांबे का सिक्का भी, तांबे के सिक्के के इसको हम लोग मासक कहते हैं, ठीक है। उसका स्वर्ण का सिक्का जिसको हम लोग दिनार कहते हैं, और चांदी का सिक्का जिसको हम लोग रूपक कहते हैं, इन्हीं सिक्कों के द्वारा इनके साम्राज्य में लेन देन का कार्य होता था, ठीक है। तो ये कुछ आपको हम बता दिए इनके साम्राज्य के बारे में। अगर देखा जाए कालिदास की रचनाएं के बारे में अगर बात किया जाए तो कालिदास की कौन कौन सी रचना है, देखिए यहाँ पे अगर महाकाव्य की बात किया जाए तो ये कुमार संभव और रघु रघुवंशम, ये क्या है? दो महाकाव्य है, तो दोनों के बारे में याद रखिएगा। कुमार संभव और रघुवंशम किसका रचना है? ये कालिदास की रचना है। और ऋतु संहार और मालविका अग्निमित्र, ठीक है, ये दोनों ये, ये भी किसकी रचना है? कालिदास की रचना है। और मेघदूतम और विक्रमोर्वशीय और अभिज्ञान शाकुंतलम, ये सब किसकी रचना है? ये सब कालिदास की रचना। डायरेक्ट आपको क्वेश्चन बनता है। और कालिदास किसके दरबार में थे? चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में थे, ठीक है। ये भी याद करके सभी बच्चे रखेंगे। अगर देखा जाए अब यहाँ पे मंदिर शैली की बात किया जाए तो यह गुप्त काल में तीन गो मंदिर शैली की चर्चा मिलती है, एक दक्षिण भारत की, एक उत्तर भारत की, एक मध्य भारत की। अगर मध्य भारत में पूछ देगा दक्षिण भारत में किस मंदिर का प्रचलन रहता है, किस शैली का, तो द्रविड़ शैली। द्रविड़ शैली की मंदिर आपको कहाँ मिलती है? तो द्रविड़ शैली की मंदिर आपको मिलती है कहाँ? तो ये मिलती है आपको दक्षिण भारत। इसमें गोपुरम विशेष स्थान रखता है। गोपुरम देखिए इस प्रकार जो मंदिर बनी होती है यहाँ पे इसको बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं गोपुरम। क्या गोपुरम की आकृति की बनी मंदिर बनी होती है और इसमें नागर शैली में अगर देखा जाए तो इस प्रकार से मंदिर बनी होती है, ठीक है, नागर शैली में। तो ये ये लगभग उत्तर भारत में इस प्रकार की मंदिर देखने को मिलती है। दक्षिण भारत में अगर देखा जाए एलोरा का कैलाश मंदिर, ये सब मंदिर दक्षिण भारत की मंदिर जो है वो सब द्रविड़ शैली में बना हुआ है, ठीक है। उसके ये ये दशावतार मंदिर, जो भी मंदिर उत्तर भारत में बनती है ये सब कौन कौन सा शैली, नागर शैली, ये कौन सी शैली होती है, नागर शैली। और जो मध्य भारत में जो मंदिर बनाई जाती है दोनों का मिश्रण होता है, इसको हम लोग बेसर शैली कहा जाता है। ये गुप्तकालीन मंदिर की कुछ क्या है यहाँ पे शैली बताया गया है, ठीक है। तो इस सब के बारे में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं एग्जाम में। अब यहाँ पे देखिए कुछ कुछ हम आपको ना वन लाइनर करा देते हैं ताकि आपको एग्जाम में आपको ना कोई भी प्रकार का प्रश्न छूटे नहीं एग्जाम में। जो हम अभी पढ़ाए है ना उसी को वन लाइनर फॉर्म में बता देंगे, फिर इसके बाद हम ऑब्जेक्टिव कर लेंगे और पूरा कंफ्यूजन मतलब पूरा गुप्त काल पूरा आपका एक चुटकियों में क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा, पूरा ममाते रहिएगा, ठीक है, सही पढ़ के। अब यहाँ पे देखिए क्या है, ठीक है, गुप्त गुप्त साम्राज्य का उदय कब होता है, तीसरी शताब्दी के अंत में, पर ये कौशाम्बी के निकट होता है। पूछ देगा गुप्त साम्राज्य का उदय कहाँ होता है, कौशाम्बी के निकट होता है। गुप्त वंश का संस्थापक कौन था, श्री गुप्त, ये बताइए दिए। ये श्री गुप्त का उत्तराधिकारी कौन था, घटोत्कच था, ये भी बता दिए दिए। और ये दोनों गुप्त वंश का सबसे महान शासक कौन था, चंद्रगुप्त प्रथम था। चंद्रगुप्त प्रथम ये तीन सौ बीस में गद्दी पर बैठा था। इसने लिच्छवी की राजकुमारी लिच्छवी की राजकुमारी कुमार देवी से क्या किया था, विवाह किया था, ठीक है। और ये महाराजा धीराज, राजाओं का राजा, इसका राजाओं का राजा महाराजा धीराज की उपाधि धारण करता है कौन, ये चंद्रगुप्त प्रथम। तो पूछता है महाराजा धीराज की उपाधि कौन धारण करता है, तो चंद्रगुप्त प्रथम धारण करता है। इसने गुप्त संवत भी जारी करता है। ये गुप्त संवत की शुरुआत चंद्रगुप्त प्रथम ने की थी। और चंद्रगुप्त प्रथम का उत्तराधिकारी कौन होता है, समुद्रगुप्त होता है। ये तीन सौ पैंतीस में राजगद्दी बैठता है। इसने आर्यावर्त के नौ शासकों और दक्षिण दक्षिणावर्त के बारह शासकों को क्या किया था, पराजित किया था। इन्हीं कारण से इन्हें भारत का क्या कहा जाता है, नेपोलियन कहा है। सभी चीज वही चीज है, इसको वन लाइनर फॉर्म में हम लिख दिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए समुद्रगुप्त का दरबारी कौन था, हरिसेन था। इसने इलाहाबाद प्रयाग प्रशस्ति की रचना करते हैं। समुद्रगुप्त विष्णु का उपासक था। पूछ देगा ये गुप्त काल में सभी शासक किस धर्म के थे, वैष्णव। किस धर्म के थे, वैष्णव धर्म के थे। ये समुद्रगुप्त विष्णु का उपासक है। समुद्रगुप्त ने अश्वमेघ यज्ञ कर्ता भी कहा जाता है, ये उपाधि धारण किए थे। क्यों? क्योंकि ये अश्वमेघ यज्ञ करवाए थे और ये सिक्का भी जारी किए थे, ठीक है। समुद्र समुद्रगुप्त संगीत प्रेमी थे, संगीत का बहुत बड़ा शौकीन थे। ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि सिक्कों में वीणा वादक करते हुए, वीणा वादक इनको वीणा बजाते हुए दिखाया गया है, ठीक है। और समुद्रगुप्त ने विक्रमांक की उपाधि धारण की, इसे कविराज भी, इन्हें कविराज भी कहा जाता है। किनको? समुद्रगुप्त को कविराज भी हम लोग बोलते हैं। समुद्रगुप्त का उत्तराधिकारी कौन हुआ? चंद्रगुप्त सेकंड हुआ। और ये तीन सौ अस्सी पर राजगद्दी बैठा। इन्हीं के शासनकाल चीनी यात्री फाहियान क्या हुए थे, भारत आए थे। ये क्या के शकों पर विजय प्राप्त करने के लिए चंद्रगुप्त द्वितीय को सकारी कहते हैं। क्या कहते हैं? सकारी कहा जाता है। और ये चांदी के सिक्के भी चलाए थे, ये भी याद करके रखिए, रूपक नामक चांदी के सिक्के चलाने का काम किए थे। चंद्रगुप्त द्वितीय का उत्तराधिकारी कुमार गुप्त हुआ। और कुमार गुप्त कुमार गुप्त ने ही नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। और कुमार गुप्त का उत्तराधिकारी कौन? स्कंद गुप्त होता है। और स्कंद गुप्त ने गिरनार पर्वत पर इसे सुदर्शन झील का पुनरुद्धार करवाया था, ठीक है। ये भी क्वेश्चन पूछ दिया जाता है। और स्कंद गुप्त ने पर्यटन को सौराष्ट्र का गवर्नर बनाया था। स्कंद गुप्त के शासनकाल में हूणों का आक्रमण हुआ था, ठीक है। हूणों हुनों से विद्रोह, हुनों हुन का जब विद्रोह हुआ था तो सबसे अधिक उसको लड़ने का काम कौन किए? तो स्कंद गुप्त ने। अंतिम शासक कौन था? अभी अंतिम शासक बता बताया कौन था? विष्णुगुप्त क्या था? अंतिम शासक था, ठीक है। विष्णुगुप्त क्या थे? अंतिम शासक थे, ठीक है। इतने हम आपको वन लाइन में बता दिए। अब हम लोग ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं, तो यहाँ से कौन कौन आपको ऑब्जेक्टिव एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। अब एकदम सही बच्चे क्लास को शेयर करते रहिएगा, शेयर में कमी नहीं कीजिएगा, ठीक ना। इस, इस तरह की क्लास आपको पूरे यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेगी। इस तरह के स्पेशल क्लास हम आपके लिए लाते हैं, आपकी तैयारी के लिए लाते हैं। एक शेयर तो रसगुल्ला बनता है सही बच्चे का, ठीक है। तो शेयर जरूर कर दीजिए क्लास को। अब यहाँ पे देखिए समस्त भारत, समस्त भारत, समस्त भारत ही नहीं बल्कि एशिया और यूरोप के सर्व सर्वप्रथम हूणों को परास्त करने का श्रेय किस, अभी जस्ट बताया, हूणों को परास्त करने का श्रेय किसको दिया जाता है? स्कंद गुप्त को दिया जाता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा बी। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी। सभी बच्चे आंसर जरूर देंगे ताकि प्रैक्टिस हो आपका, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। ये रहा दो नंबर क्वेश्चन, गुप्त काल में चांदी के सिक्कों को क्या कहा? अभी जस्ट बताया, चांदी के सिक्कों को जारी करने वाला पहला शासक कौन था? चंद्रगुप्त द्वितीय था। और इसके ये इसका नाम क्या था? रूपक। इसका नाम क्या था? रुपया। किसका नाम? रुपया क्या इसका नाम था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए। इसका राइट आंसर क्या होगा? ए होने वाला है, ठीक ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तीन नंबर क्वेश्चन, प्रयाग प्रशस्ति। प्रयाग प्रशस्ति की रचना किसने की थी? देखिए कितना बार यह क्वेश्चन पूछा हुआ है, दस, तेरह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, कितना बार यह क्वेश्चन रसगुल्ला पूछा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। तो प्रयाग प्रशस्ति किसी किसकी रचना है? हरिसेन की रचना है। और इसी में समुद्रगुप्त के विजय की रचना मिलती है, ठीक है, विजय की जानकारी मिलती है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी इसका एकदम राइट आंसर होने वाला है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, चार नंबर, गुप्तों के काल को, गुप्त के काल में कौन सी चीनी यात्री भारत आया था? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में फाहियान, कौन आए थे? फाहियान आए थे, याद करके रखिएगा। ये हुएनसांग हर्षवर्धन के शासनकाल में आया था, ये भी याद करके रखिएगा सही बच्चे, यही कौन है? यही फाहियान साहब है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पांच नंबर क्वेश्चन, भारतीय इतिहास का कौन सा काल स्वर्ण काल कहलाता था? सबको पता है स्वर्ण काल किसे हम लोग कहते हैं? गुप्त काल को हम लोग क्या कहा जाता है? स्वर्ण काल कहते हैं। इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी, इसका एकदम राइट आंसर होगा बी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, छह नंबर क्वेश्चन, समुद्रगुप्त की जानकारी कहाँ मिलती है? अभी जस्ट बताया प्रयाग प्रशस्ति, कहाँ? प्रयाग प्रशस्ति में समुद्रगुप्त की जानकारी मिलती है। तो ये छह का आंसर क्या होगा? बी होगा। देखिए वीणा बजाते कैसे दिखाए, यही समुद्रगुप्त, यही क्या है? अगर नहीं देखे होंगे तो एक बार देख लीजिए, यही क्या है? समुद्रगुप्त है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, सात नंबर क्वेश्चन, नवरत्न, नवरत्न किस शासक के दरबार में रहते थे? यहाँ पे सभी नवरत्न के बारे में यहाँ पे हम लिख दिए, तो इसका आंसर क्या होगा? चंद्रगुप्त द्वितीय, मतलब चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, मतलब डी इसका एकदम राइट आंसर होने वाला है। सही बच्चे का आंसर सही हो रहा है ना बुआ, क्योंकि ये सभी चीज अभी जस्ट पढ़ाए हैं आपको, ठीक है। अभी सही नहीं होगा तो कहिया सही होगा। आठ नंबर क्वेश्चन, अभिज्ञान शाकुंतलम के रचनाकार कौन है? अभी जस्ट बताया कालिदास की सभी रचनाओं के बारे में वर्णन किया, यहाँ पे एक और देख लीजिए, कुमार संभव, रघुवंशम, मेघदूतम, ऋतु संहार, अभिज्ञान शाकुंतलम, विक्रमोर्वशीय, मालविका अग्निमित्र, ये सभी किसकी रचना है? कालिदास की रचना है। इसका आंसर क्या होगा? ए, इसका कालिदास, अभिज्ञान शाकुंतलम किसकी रचना है? कालिदास की रचना है। आठ नौ नंबर क्वेश्चन देखते हैं।
भारत का नेपोलियन किस शासक को कहा जाता है? तो ये देखिए कितना बार यह क्वेश्चन पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो ये कहते हैं समुद्रगुप्त को कहा जाता है भारत का नेपोलियन। तो नौ का आंसर क्या हो जाएगा? बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। दस नंबर क्वेश्चन देखिए, गुप्त साम्राज्य में प्रशासन, गुप्त साम्राज्य में प्रशासन की सबसे छोटी क्या है? हम आपको बताए थे ना, हम आपको क्या बताए थे, सबसे छोटी क्या क्या थी? ग्राम थी। और ग्राम का अधिकारी क्या था? ग्रामिक का, क्या कहलाता था? ग्रामिक कहलाता था। इसका आंसर क्या होगा? ग्राम। क्या होगा? बी इसका एकदम राइट आंसर क्या होगा? ग्राम होने वाला है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है ग्यारह में, नालंदा महाविहार, अभी जस्ट बताया नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो कुमार गुप्त के द्वारा किया गया था। इसका आंसर क्या होगा? कुमार गुप्त प्रथम के द्वारा नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। तो ग्यारह का आंसर आपका क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। ये रहा बारह नंबर क्वेश्चन, विष्णु मंदिर, विष्णु मंदिर कहाँ है? अभी जस्ट बता दे, विष्णु मंदिर कहाँ अवस्थित? तिगवा जबलपुर में, भूमरा मध्य प्रदेश में, या नैना कुमार के देवगढ़, देवघर। तो यहाँ बताइए विष्णु मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये देवगढ़ उत्तर प्रदेश में स्थित है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, गुप्त काल में विष्णु शर्मा द्वारा, विष्णु शर्मा कौन सा पुस्तक लिखते हैं? ये संसार का सबसे प्रचलित ग्रंथ है, तो पंचतंत्र। कौन सा लिखते हैं? पंचतंत्र। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तेरह का आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। ये रहा चौदह नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस गुप्त शासक ने अपने सिक्कों पर अपने वीणा बजाते दिखाया गया? जस्ट बताते समुद्र गुप्त को वीणा बजाते दिखाया गया। तो चौदह का आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। ये रहा आपके सामने पंद्रह नंबर क्वेश्चन, गुप्त काल का गुप्त सम्राट किस धर्म के अनुयायी अनुयायी थे? तो बताए विष्णु के उपासक थे, मतलब वहां पे वैष्णव धर्म था। कौन सा? और सबसे अधिक संस्कृत का ना जो अगर प्रचार प्रसार हुआ तो इन्हीं के शासनकाल में सबसे अधिक हुआ था, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए इसका एकदम राइट आंसर होगा, ठीक है। ये रहा सोलह नंबर क्वेश्चन, यूरोप का समुद्रगुप्त किसे कहा जाता है? तो ये नेपोलियन को कहा जाता है। उल्टा घुमा दिया क्वेश्चन को सिर्फ, ठीक ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं सत्रह, ये सोलह क्वेश्चन आपके, ये देखिए, ये हम 10 से 15 मिनट में पूरी क्लास, पूरे गुप्त काल को हम इस तरीके से पढ़ लिए ताकि एक भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं छूटेगा हुआ, ये गारंटी देते हैं। अगर आप पढ़ लेते हैं तो सही बच्चों के साथ इस क्लास को शेयर कीजिएगा, अपने प्रोफाइल में, स्टेटस में, फेसबुक सभी जगह ये क्लास को लगाइएगा ताकि सही बच्चों के पास पहुंच सके, ठीक है। तो कम से कम गुरु दक्षिणा के रूप में शेयर ही कीजिएगा आप लोग, ठीक है। आप लोग से कुछ लेते नहीं है तो कम से कम शेयर ही कीजिएगा आप लोग, ठीक ना, अच्छे से और एकदम अच्छे से पढ़ाई कीजिए। अंतिम समय थोड़ा भी घबराना नहीं है, थोड़ा भी टेंशन नहीं लेना है। आप इतना सोच के चलिए हमारी तैयारी ना एकदम जबरदस्त है और जिंदाबाद तैयारी है, ठीक है। और इसी प्रकार online toppers adda जुड़े रहिए, अपनी तैयारी को जबरदस्त बनाते रहिए और अंतिम समय आपको घबराने हम थोड़ा भी नहीं देंगे और आपकी तैयारी को बहुत ही जबरदस्त बनाएंगे। बहुत तरह के आपके, आपके जो तैयारी उसमें हम बहुत बड़ा क्या बनेंगे, इसमें कहने का आपको साधन बनेंगे ताकि आप अच्छे से क्या कर सके, तैयारी कर सके, ठीक है रसगुल्ला। तो फिर मिलेंगे हम लोग अगले क्लास में। सभी बच्चों को दिल से धन्यवाद।